ओम स्यंति, बाबा ने आकर हमें सहेज राजयोग सिखाया है, सबसे बड़ी विद्यादी है, जिससे हमारी बुद्धी, डिवाइन और रिफाइन हो जाती है, संसकार, बड़े सुखदाई, निर्मल, शक्तिशाली हो जाते हैं, जो राजयोग हमें निर्भय कर देता है, सफलता की ओर ले चलता है, प्रभु मिलन के सुन्दर अनुभव कराता है, आत्मा अतिंद्री सुखों में रहने लगती है, आईए हम इस राजयोग को सहेज योग बनाएं, कर्म योग बनाएं, और विशेश रूप से बाबा से अपना पन फील करें, वो मेरा है, संसार में भी जो अपने होते हैं, जिन सम्बंदों में बहुत स्वीटनेस और प्यार होता है, उनके साथ रहने में कितना सुख मिलता है, भगवान का नाता, जो प्यार का सागर है, सार्व सक्तिवान है, जो हमें बहुत चाहता है, जो हमारा सम्मान करता है, जो हमें सफलता के आध्यात्म के शिकर पड़ ले जाना चाहता है, ऐसे बाबा के साथ रहने में कितना सुख मिलेगा, तो आईए हम इस योग का जीवन में परमान अंद लें, यह तो राजयोग संसार की सबसे गुई विद्या है, परन्तु बाबा ने एक बहुत अच्छी डेफिनिशन दी है, राजयोग अर्थात मेरा कुछ भी नहीं, जिन योगी बनना है, उन्हें इस मेरे पन से मुक्त होना होगा, मेरे पन का त्याक करना होगा, इसकी बली चड़ा देनी होगी से उपर, इसी की यादगार में, भक्ती में लोग बली चड़ाते आए सिर की, पर बली चड़ानी है बुद्धी के अभिमान की, अर्थात में पन की, चेक कर लें, मेरे अंदर कैसा मैं पन है, मेरा पन है, राजी योगर्थात मेरा कुछ भी नहीं, मेरा तो एक है बस, मेरा मेरा मेरा, ये तो संसार में लगा ही हुआ है, और इसी से अनेक मनुस बहुत दुख ही हो रहे हैं, मेरा बच्चा हाए, कम पढ़ रहा है, हाए मेरा बच्चा, बुरी संगत में जा रहा है, यद पि माबाप को ये चिंता होनी स्वाभाविक है, प्रंतु यदि मेरे पन का त्याग करके बच्चे को बावा के अर्पित कर देंगे, ये तेरा बच्चा है, तो वो उसे सभाल लेगा, मेरा मकान, मेरा धन, मेरा पती, मेरी पतनी, ये सब मेरे पन, जीवन में परिशानी का कारण बनते हैं, ये मेरे हैं, तो मेरी बात क्यों नहीं मानते, बस ये ही सुक्स्म मेंपन, मन उसको परिशानियों में डालता है, सोचो अगर बावा भी ये ही सोचने लगे, ये सब मेरे बच्चे हैं, मेरी बात क्यों नहीं मानते, तो कैसा लगेगा, लेकिन वो ये जानता है, कि इनका ड्रामा में जितना पार्ट है, जितना भगी ने मुझ से लेना है, कल पहले जितना इनोंने लिया है, उतना ही ले रहे हैं, इसलिए वो साक्सी रहता है, मेरा पन होते अपना पन होते भी साक्सिभाव हम भी इस फीलिंग को बढ़ाएं और चेक कर लें कहां हमारे अंदर मेरा पन है मेरा धन, मेरी ज्वैल्री, मेरे वस्त्र मेरी पद पोजिशन, मेरा मांश्यान मेरी च्छाएं, मेरी तृषणाएं इन सब से परे निकलने वाले स्रेष्ट्यागी ही स्रेष्ट्योगी बनते हैं तो इस पर गहराई से चिंतन करें और आज सारा दिन अभ्यास करेंगे परमधाम में बाबा के पास जाकर उन्हें टच करेंगे मैं आत्मा ब्रकूटी सिंगासन पर विराजमान अपने सुन्दर स्वरूप को देखें मैं आत्मा यहां से निकल कर चली ऊपर की ओर परमधाम में शिव बाबा को टच किया उसके पास बैठ गई उसकी एनर्जी मुझ में समाने लगी उसकी संपोर्ण सक्तिया स्वयम में भरकर मैं आत्मा नीचे उतरी अपनी देहे में फैलने लगी यह सक्तियों की किरने चार ओर यह उपर जाने की और वापिस देहे में आने की डिल आज हर घंटे में दो बार करेंगे और मेरे पंसे मुक्तोने पर ध्यान देंगे ओम स्यांति